नमस्कार मित्रों, मैं हूँ डॉक्टर hariniwas। चैनल का नाम sanskrit sahitya evam sanskriti। महाभारत की श्रेष्ठ कथाएँ चल रही हैं। दुर्योधन का मैं परित्याग कर रहा हूँ। अब जो भी दुर्योधन के पक्ष में जाएगा, दुर्योधन के समान उसका भी विनाश होगा। धृतराष्ट्र ने यह कह तो दिया, लेकिन अभी दुर्योधन का बोलना तो बाकी है। पितुरे तद्वचः श्रुत्वा धार्तराष्ट्रोत्यमर्षणः, अत्यंत क्रोध में आकर के दुर्योधन अपने पिता की यह बात सुनने के बाद उनसे कहता है, अशक्या देव सचिवा पार्था स्युरिति यद भवान। मन्यते तद भयम वेतु भवतो राजसत्तम। आप जिस प्रकार से पांडवों की तरफ से भयभीत हैं ना, ये तो किसी भी तरीके से किसी की भी समझ में आए ऐसी बात नहीं। देखिए, वो कोई देवता नहीं है, और देवता होते तो काम, क्रोध, लोभ, मोह ये सब उन पे असर नहीं करता। यानी कहीं आपको ऐसा लग रहा हो ये कि सभी पांडव जो हैं वो देवपुत्र हैं, तो भले वो देवपुत्र हों, लेकिन उनमें देवताओं के गुण विद्यमान नहीं है। और देवताओं के अगर उनके अंदर गुण विद्यमान होते तो जितने दुख उन लोगों ने उठाए हैं, इतने दुख उनको उठाने की जरूरत ही क्या थी। यहाँ पे दुर्योधन एक तरीके से पांडवों के जन्म के ऊपर भी आक्षेप करता है। नैव मानुषवद देवाः प्रवर्तन्ते कदाचन। वो कहता है जैसे मनुष्य व्यवहार करते हैं ना, देवता ऐसे व्यवहार नहीं किया करते हैं। और पांडवों का व्यवहार कामात क्रोधात तथा लोभात द्वेषाच्च भरतर्षभ, काम, क्रोध, लोभ और द्वेष इत्यादि से भरा हुआ है। इसलिए उनको आप देवता मान करके और उनका पराजय हो ही नहीं सकता है, उनका विजय ही निश्चित है, इस प्रकार से विचार मत कीजिए। और नैव देवा न गंधर्वा नासुरा न च राक्षसा शक्ता त्रातुम मया दुष्टम सत्य में तद्ब्रवीमते। और मैं आपसे कह रहा हूँ कि मुझसे शत्रुता करने के बाद इन पांडवों को देवता, गंधर्व, असुर, राक्षस कोई नहीं बचा सकता है। अब ये एक दुर्योधन का अपना मानसिक स्तर है, उसकी एक अपनी विचार सरणी है, उसका एक अपना विश्व है। और हर उस व्यक्ति का, जो व्यक्ति एक गलत मार्ग पे चलने लग जाता है ना, उसका एक अपना अलग विश्व बन जाता है, उसकी सोच एक अलग प्रकार की होती है। वो यही समझता है कि वो जो करता है वही सच है, वो सोचता है वही सच है, उसके अतिरिक्त इस संसार में और कुछ भी सच नहीं है। ये इसका स्वभाव बन जाता है। यही दुर्योधन के साथ हो रहा है।
वो कहता है, हे पिताजी पांडवांश मत्स्यांश पांचालान केकई सात्यकिम वासुदेवम च श्रोतासी विजितान मया। जल्दी ही आप सुनेंगे कि पांडवों को, मत्स्य देश वालों को, पांचाल यानी द्रुपदों को, केकयों को और सात्यकी के साथ साथ वासुदेव श्री कृष्ण को भी मैंने युद्ध में पराजित किया है और इन सब के ऊपर मेरी विजय हुई है। जल्दी ही आपको ये बात सुनने को मिलेगी। देखिए, आत्मविश्वास और अहंकार में बहुत बड़ा अंतर नहीं होता है। ये दुर्योधन के अंदर अहंकार आ गया है। सुनिए, उसकी भाषा में एक एक बात में यह बात झलकती है। पराबुद्धि परम तेजो वीर्यम च परम मम, परा विद्या परो योगो ममतेभ्यो विशिष्यते। मैं हर बात में उनसे श्रेष्ठ हूँ। मेरी बुद्धि परा है, मेरा तेज उनसे परम है, मेरा वीर उनसे परम है, मेरा पराक्रम उनसे श्रेष्ठ है, मेरी विद्या उनसे श्रेष्ठ है, मेरा योग उनसे श्रेष्ठ है। हर चीज़ में मैं उनसे विशिष्ट हूँ महाराज। आप क्या बात कर रहे हैं कि मैं पांडवों के सामने हार जाऊँगा? ये तो कभी संभव ही नहीं है। और इधर दुर्योधन का बोलना पूरा हो, उससे पहले कर्ण और खड़ा हो खड़ा हो जाता है। और कर्ण कहता मिथ्या प्रतिज्ञाय मया यदस्त्रम रामात् कृतम ब्रह्ममयम पुरस्तात। स्वयं परशुराम के पास से मैंने ब्रह्मास्त्र प्राप्त किया है। ये बात अलग है कि जब उनको यह मालूम पड़ा कि मैंने कुछ गलत उनको बताया कि मैं ब्राह्मण पुत्र हूँ और इस प्रकार से मैंने उनके पास से ब्रह्मास्त्र सीखा था तो उन्होंने मुझे शाप दिया। लेकिन मैंने कठिन तपस्या करके, कठिन सेवा करके और उनके मन को पुनः प्रसन्न कर लिया है। आज भी वो ब्रह्मास्त्र मेरे पास है, आज भी वो दिव्यास्त्र मेरे पास है। मुझे रणभूमि में इस अर्जुन का सामना करने में बिल्कुल भी झिझक नहीं है। और इसके बाद तो उसको इंद्र की दी हुई शक्ति भी याद आती है और फिर वो कहता है, पितामह तिष्ठतु ते समीपे। ये पितामह जो हैं, इनको अपने पास बिठा के रखिए। द्रोणश्च सर्वे च नरेंद्र मुख्या। द्रोणाचार्य जो गुरुदेव हैं, उनको भी अपने पास बिठा के रखिए। और ये जितने श्रेष्ठ श्रेष्ठ राजा हैं, इन सबको अपनी गोद में बिठा लीजिए। यथा प्रधानेन बलेन गत्वा पार्थान हनिष्यामि मम इस भारा। मैं अकेला ही जाकर के पाँचों पांडवों को मारूँगा, ये मेरी जवाबदारी है। ममैष भारा, ये मेरी प्रतिज्ञा है और ये कार्य मुझी को करना, ये मेरे सिर का भार है।
कर्ण को आप जानते हैं, हमेशा से ही उसने दुर्योधन का उत्साह बढ़ाया है। अब दुर्योधन का उत्साह बढ़ाया है कि दुर्योधन को किस मार्ग पे ले गया है, इसको आप अगर ये सारी बातें सुनते हैं तो आपको मालूम पड़ जाएगा। तब भीष्म कहते हैं, किम कथ्य से काल परीत बुद्धे? अरे कर्ण, तेरे सिर पे मृत्यु नाच रही है। तू जिस प्रकार की बात करता है तुझे मालूम पड़ता है। न कर्णम जानासी यथा प्रधाने हते हता सिर धृतराष्ट्र पुत्र। तू बड़ा सेनापति बन के और सबसे आगे जाकर के युद्ध करने के लिए तैयार है। तुझे पता है कि जिस दिन सेनापति पकड़ा जाता है उस दिन अपने आप ही उस सेना का पराजय हो जाता है। तुमको अपनी मृत्यु की चिंता हो ना हो। भीष्म हस्तिनापुर के सेनापति है, उनके पास सारा भार है। और कर्ण यहाँ कह रहा है कि इनको यहीं बिठा दो, मैं जाकर के पूरा काम करके आ जाऊँगा। तो कहते कि तुमको यह नहीं पता है कि ऐसा होने के बाद धृतराष्ट्र पुत्राह हते हता, तुम्हारे मरते ही धृतराष्ट्र के पुत्र भी मर जाएँगे, क्योंकि फिर उनको बचाने वाला कोई नहीं होगा। अरे खांडव वन को, पूरे खांडव वन को, जिसमें कितने विशाल असुर और कितने प्राणी थे, उन सबको एक कृष्ण की सहायता से इस अर्जुन ने जला दिया। तुमको अभी भी इस अर्जुन की शक्ति का कोई एहसास नहीं है? और तुम्हें जिस इंद्र की दी हुई शक्ति पे बड़ा गर्व है ना, तुम्हें नहीं पता है। कृष्ण का चक्र जब चलता है तो उसके सामने कोई भी शस्त्र ऐसे नहीं है जो अपना कार्य कर पाए। भस्मीकृताम ताम समरे विशीर्णाम चक्राहताम दृक्षसी केशवेन। तुम्हें जल्दी ही यह देखने को मिल जाएगा कि तुम उस शक्ति का प्रयोग करोगे और कृष्ण का चक्र उस शक्ति का विनाश कर देगा। वो शक्ति अर्जुन का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी, ये मैं तुमसे फिर कह रहा हूँ। इसलिए इस तरीके की मूर्खताओं वाली बातें नहीं की जा सकती हैं। तुमको सेनापति बना करके आगे भेजने का अर्थ पता है कि स्वयं कौरवों का अपने आप पराजय हो गया, जैसे ही तुम्हारी मृत्यु होगी उसके साथ सब कुछ खत्म हो जाएगा। तब कर्ण कहता है कि यह बात बिल्कुल सही है कि कृष्ण बड़े चतुर हैं, होशियार हैं, पराक्रमी हैं, योद्धा हैं। उसने तो यही सोचा है कि जब उन्होंने कहा है कि मैं शस्त्र नहीं उठाऊँगा तो वो शस्त्र नहीं उठाएँगे। लेकिन कृष्ण को भीष्म अच्छी तरीके से पहचानते हैं कि अर्जुन के ऊपर अगर आ जाएगी तो कृष्ण फिर अपने शस्त्र नहीं उठाएँ, ऐसा कोई आवश्यक नहीं है। इसलिए भीष्म जो इस बात को कहते हैं, कर्ण को अत्यंत क्रोध आ जाता है।
और कर्ण वहाँ पे कहता है, मेरा बार बार जो पितामह की तरफ़ से ये अनादर होता है, न्यश्यामि शस्त्राणि न जातु संख्ये। मैं इस प्रकार का अपमान बार बार सहन नहीं कर सकता हूँ। आज से मैं मेरे शस्त्रों का परित्याग कर रहा हूँ। पितामहो द्रक्ष्यति माम सभायाम। आज के बाद पितामह मुझे इस सभा में भी नहीं देखेंगे। त्वयि प्रशांते तु मम प्रभावम द्रक्ष्यन्ति सर्वे भुवि भूमि पाला। जब आप शांत हो जाएँगे, उसके बाद ही इस पृथ्वी के राजा मेरे पराक्रम को देखेंगे। इस प्रकार से यहाँ युद्ध से पहले ही जो अंतर कलह है, वो दुर्योधन को एक पराजय की तरफ़ बढ़ा देता है। जिस कर्ण के दम पे उसको युद्ध करना था, वो कर्ण ये कह देता है कि जब तक पितामह भीष्म रणभूमि में हैं, तब तक मैं रणभूमि में शस्त्र उठा करके प्रवेश ही नहीं करूँगा। जिस सेना के सेनापति पितामह भीष्म होंगे, उस सेना से मैं युद्ध नहीं करूँगा। और अगर कर्ण को दुर्योधन सेनापति बनाना चाहता है तो स्वाभाविक है कि पितामह भीष्म तो उस सेना में जिसका सेनापति एक सूत पुत्र हो, पितामह भीष्म उस सेना के भाग नहीं हो सकते हैं। और यहाँ आकर के ये एक विशिष्ट घटना दुर्योधन के साथ हो जाती है। इत्युक्त्वा सा महाधनुष्मान हित्वा सभाम स्वम भवनम जगाम। इस प्रकार से अपने शस्त्रों का परित्याग करके और उस सभा का परित्याग करके कर्ण अपने भवन में चला जाता है। भीष्म फिर से दुर्योधन से कहते हैं कि इसी के दम पे तुम युद्ध करने जा रहे थे। अभी बड़ी बड़ी डींगे मार रहा था और अब अपने शस्त्रों का परित्याग करके चला गया है। अभी इसने प्रतिज्ञा की थी कि यह पांडवों को मारेगा और अभी इसने यह प्रतिज्ञा कर ली है कि मैं शस्त्र नहीं उठाऊँगा। भी ऐसे लोगों के दम पे युद्ध नहीं जीते जाते हैं। युद्ध में सिर्फ़ आप जो चाहते हैं वही कहा जाएगा। युद्ध में आप जो चाहते हैं वही किया जाएगा तो युद्ध नहीं जीते जाते हैं। युद्ध एक प्लानिंग होती है। युद्ध में हर उस गलत से गलत स्थिति का हमें अनुमान करना होता है कि जिसकी हम कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। और ऐसा जब किया जाता तभी युद्ध जीते जाते हैं। लेकिन अब तो तीर निकल गया है। कर्ण वहाँ से चला जाता है। दुर्योधन फिर भी सबके सामने अपनी शक्ति, अपने पराक्रम, अपने बल और विजय तो उसी की होगी इस चीज़ पे डटा रहता है और फिर से एक बार कहता है, ना हम भवती ना द्रोणे ना कृपे न च बाल्हिके।
अन्येषु चा नरेंद्रेषु पराक्रम में समारभे। मैंने ये युद्ध आपके गुरु द्रोणाचार्य के, कृपाचार्य के, बाल्हीक नरेश के या अन्य राजाओं के दम पर इस युद्ध का आयोजन नहीं किया है। मैंने ये युद्ध आप लोगों के दम पे नहीं छेड़ा है। अहम वैकर्तनः कर्णो भ्राता दुःशासनश्च में पांडवान समरे पंचे हनिष्यामा सितई शरई। मेरा ये निर्णय है। मैं, कर्ण और दुशासन, हम तीन लोग मिलकर के ही पांडवों को समर भूमि में मार देंगे। अब ये जो चीज़ है, दुर्योधन का ये जो स्वभाव है, ये उसको कहीं का नहीं रखता है। उसके पिता उसको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि भैया समझ जाओ, पितामह कह रहे हैं, गुरु द्रोणाचार्य कह रहे हैं, ये सभी श्रेष्ठ श्रेष्ठ लोग हैं, इनकी बात तुमको माननी चाहिए। तो कहता ठीक है, हम आप लोगों के दम पे कहाँ हैं, आप लोगों को युद्ध नहीं करना, आप मत करो, मैंने तो अपने दम पे युद्ध छेड़ा है और मैं तो लड़ूँगा, चाहे मैं मर जाऊँ या पांडवों को मार दूँगा, दो में से एक का सफाया होगा तभी इस पृथ्वी पे शांति होगी, तब तक शांति नहीं हो सकती है। तब विदुर वहाँ उपस्थित हैं और वो कहते हैं कि भाई ये जो कुछ हो रहा है ये बिल्कुल अयोग्य हो रहा है, क्योंकि घर वालों के बीच का कलह ये हमेशा विनाश का कारण बनता है और विनाश इसमें एक का नहीं होता, दोनों का हो जाता है। एक सुंदर कथा सुनाते हैं। एक बार एक शिकारी वन में आया, उसने कुछ दाने डाले, दो पक्षी आकर के वहाँ बैठ गए और दोनों पक्षी उन दानों के ऊपर बिछे हुए जाल में फंस जाते हैं। शिकारी ने इसलिए तो दाने डाले थे, उनके ऊपर जाल बिछाया था। जब वो जाल में फंस जाते हैं तो दोनों एक साथ जाल को लेकर के उड़ने लग जाते हैं। शिकारी उनके पीछे पीछे दौड़ रहा है, वो आकाश में जाल को लेकर के उड़ते चले जा रहे हैं। ऐसे में एक तपस्वी ऋषि बैठे हुए थे। वो शिकारी को जब दौड़ते हुए देखते हैं तो उससे कहते हैं, अरे तू बेवकूफ है क्या, मूर्ख है, वो तेरे जाल को लेके आकाश में उड़ रहे हैं, तू पृथ्वी पे दौड़ रहा है, तू क्या कर पाएगा, तू कैसे उनको पकड़ पाएगा, तू मतलब थोड़ा सा भी दिमाग काम नहीं करता है। तब वो शिकारी जो बात कहता है वो बड़ी महत्वपूर्ण है। वो कहता है, ऋषिवर आपको नहीं मालूम है, अब ये दोनों एक साथ उड़ रहे हैं, इनमें सामंजस्य है, इनमें एक रूपता है, तब तक तो ये उड़ते रहेंगे, लेकिन जैसे ही दोनों के बीच में झगड़ा होगा, वैसे ही मेरे जाल के साथ पृथ्वी पे गिरेंगे और मैं इन दोनों को पकड़ लूँगा। मुझे इस बात का विश्वास है कि इनके बीच में कलह अवश्य होगा, इनके बीच में झगड़ा अवश्य होगा, और जब वो कलह होगा, मैं सिर्फ़ उस क्षण की प्रतीक्षा में इनके पीछे पीछे दौड़ रहा हूँ। अब विदुर का संदेश तो स्पष्ट है, लेकिन इस संदेश को सुन ले तो फिर वो दुर्योधन कैसा? धृतराष्ट्र को एक और कथा सुनाते हुए विदुर ये कहते हैं कि महाराज, एक पर्वत के शिखर पर, एक गुफा के अग्रभाग में बहुत बड़ा मधुमक्खी का छत्ता एकदम सोने जैसा चमक रहा, घड़े के जैसे आकार का उसमें बहुत सारा मध भरा हुआ, जो उसमें से धीरे धीरे नीचे टपक भी रहा है। नीचे विशाल नदी बह रही है, बहुत गहरी खाई है वहाँ पे। और जब वहाँ पे माध्विक जो मधु को तोड़ता है वो पहुँचता है जाकर के, तो अपने साथियों के साथ उस मध को देख करके उससे रहा नहीं जाता है। वो निर्णय करता है कि कुछ भी हो जाए, इस छत्ते को तो मुझे तोड़ना है। वो गुफा के अंदर घुसता है। गुफा के अंदर बहुत सारे सर्प, बहुत सारे विषैली प्रजाति के जीव जंतु थे, उनसे बच बचा करके कैसे भी करके ऊपर पहुँच जाता है। लेकिन वो मध का पूड़ा जो है, वो मधुमक्खी का छत्ता जो है, वो ऐसी जगह पे है कि अगर उसको पकड़ने जाता है तो नीचे गिरना अवश्यम भावी है। लेकिन उसका लालच वो उसको अपने वश में कर लेता है। वो माध्विक बिल्कुल भी इस बात का विचार नहीं कर पाता है कि अगर मैं इस पूड़े को तोड़ भी लिया तो इसको अपने पास लेके कैसे आ पाऊँगा। वो वहाँ तक सिर्फ़ पहुँचने का प्रयत्न करता है, वो वहाँ तक पहुँच भी जाता है, उसका हाथ वहाँ पहुँचता है, लेकिन तभी उसके पास और कोई सहायता न मिलने के कारण वो ऊपर से नीचे गिरता है और उसके प्राण निकल जाते हैं। वो उस मधुपूड़े को तो नहीं तोड़ पाता है, लेकिन उसको तोड़ने के लालच में अपने प्राणों को गंवा बैठता है। तथैव तव पुत्रोयम पृथ्वी में एकम इच्छति, उसी प्रकार से तुम्हारा ये पुत्र जो है इस पूरी पृथ्वी को अकेले प्राप्त करना चाहता है। मधु पश्यति सम्मोहात प्रपातम नानुपश्यति, इसको मधु तो दिखाई दे रहा है, लेकिन नीचे बहता हुआ वो प्रपात, वो खाई और उसमें बहती हुई वो नदी इसको नहीं दिखाई दे रही। महाराज, ये पूरी पांडवों की सेना उस बहती हुई नदी के समान है।
और यह संपूर्ण राज्य जो है, वो उस मधुपूड़े की तरह है। और तुम्हारा पुत्र उसको प्राप्त करने के चक्कर में अपने प्राण गंवा देगा। इसको रोक लो। भाइयों के बीच में कलह अच्छा नहीं होता है। भाइयों के बीच में तो संभोजनम, समकथनम, संप्रश्नोथ समागम, एतानि ज्ञाति कर्माणि ना विरोधा कदाचन। सगे संबंधियों और भाइयों के बीच में साथ में भोजन करना, साथ में एक दूसरे के सुख दुख को सुनना, एक दूसरे से अपने सुख दुखों को कहना, एक दूसरे के प्रश्नों के जवाब देना, एक दूसरों की बातों को सुनना और एक साथ बैठना उठना, यही योग्य होता है। यही ज्ञाति बंधुओं के लक्षण होते हैं। लेकिन आपका पुत्र तो अपने ज्ञाति बंधुओं के साथ में विरोध करके बैठा हुआ है। ना विरोधा कदाचन है, वो विरोध करने के लिए नहीं होते हैं। ये बात इनको समझाइए, इसी में हम सबका कल्याण है। अब विदुर तो कई बार इस प्रकार के प्रयत्न कर चुके हैं, लेकिन सफलता तो व्यक्ति को तभी मिलती है अगर सामने वाले का नसीब अच्छा हो। कई बार क्या होता है कि व्यक्ति वो सोच ही नहीं पाता है कि उसके साथ होना क्या है, और वो अपनी जिद पे आकर के, अपने अहंकार में आकर के और एक निर्णय पे इस प्रकार से आगे बढ़ता रहता है जैसे दुर्योधन बढ़ रहा है। तो चलिए, दुर्योधन को तो आप अच्छी तरीके से पहचान ही गए हैं कि दुर्योधन कौन है। आगे की कथा अगले वीडियो में सुनेंगे। मैं हूं डॉक्टर hariniwas और चैनल का नाम है sanskrit sahitya evam sanskriti।